शुक्लाना में हमारा स्वाकत कर दे आज अमीद है आप लोग बहुत बैतर होंगे स्वस्त होंगे और कताई बहुत सुरक्षित भी होंगे उमीद है लास्ट क्लास में बढ़ाई भी बात है दिमाग में थोड़ी बैटी होंगी और याद रखना आप प्रिवेसर कोशन उठा अब हम बढ़ लंबा जाने वाले बड़ा चैप्टर है बड़ी आसानी से बड़ी बढ़ी बाते हैं बड़े टाइग्राम बड़े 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 बॉंड बड़े स्ट्रक्षर सब पढ़ने वाले है लेकिन जो यह बेसिक जो सुरू में बढ़ा रहा हूं यह मतलब कु कुछ नई विश्यों के बारे में चिक तो बायो मॉलिक्योल्स पर लास क्लास में मैंने तुम्हें दो तीन चीजे बता दी थी आज उसके आगे हम चीजे पढ़ने वाले हैं तो लास क्लास में क्या क्या पढ़ा था मैंने तुम्हें यह समझा दिया था मतलब एकदम समझा कि मतलब हो सकता है कि दिमाग में बस जाना चाहिए तुमें है कि कैसे हमने ये निकाला कि जो भी पदार्थ हैं उन में से कौन Acid Solubal में मिलेगा कौन Acid Insolubal में मिलेगा इसी आधार पर हमने ये देखा कि कौन सा पदार्थ व्रिहद मॉलिक्यू अडू है और कौन है लगू अडू है सुक्षम अडू है उसमें एक अपवाद वशा को भी हमने देखा कि वशा जो है वो सुक्षम अडू है पर मिलता हमको व्रिहद अडू के साथ है मतलब वो होना चाहिए था ऐसा नहीं कि वो एसेट सॉल ही है पर वो लगू अडू है उसका आंडविक पदा भार कम होता है लेकिन वो सकंदित हो जाता है और वशा में घुलनसील नहीं है that's why वो मिलता है हमें वर्षा अगुलंशील मदार्थ में एसेड इंसॉलिबल पूल में मिलता है और जो नीचे मिला वो तो गुलंशील है तो कहीं पर भी कंफ्यूज नहीं होना चाहिए सारी बाते बढ़िया ध्यान से पढ़ना और मतलब जितने भी चैप्टर हैं तुम जहां पर कोई केमिकल देखो उस केमिकल को खोज़ने के कोशिश करो कि अगर मैं इसको डालूंगा तो वो एसेड सॉलिबल में मिलेगा कि इंसॉलिबल में मिलेगा तो तुम्हारा कमार्ण इंकदम बढ़िया हो जाएगा फिर लास्क्लास में आपको ये भी बताया पर नुकलिक असड़ पर नुकलिक असड़ होता है फिर कार्भो हाइड़रेट फिर हमारे पास में लेपिड और आयनसी भी हमारी मातरा में होते हैं और बहुत बड़ी चीज नहीं देखने पर कठीन सा लगने वाला ये फ्लो चार्ट ये डाइग्राम थोड़ी देर में आ हम existe, जाता है तो औकऊसीजन है एक है ऐनकर नाइट्रोजन है एक है तो सबसे लगसेल है फिल्सक अग के अदर कोशीग दर्व होता है उसमें सबसे आदा मातरा में प्रिश्न पाया जाता है ठीक है यह फिर पढ़ाया जाता है कि वो क्यों पाया जाता है कि हैसा फिर चीजे आके समझ में और आ जाएंगे पोटेशन जरूर यह पोटेशन बड़ा इंपोटेशन है और पहले भी प्रिशन पूछे गए हैं अब आज का टॉपिक हमारा यह है अब यह देखो मैंने लास्ट लास में जो मैं आपको बताया था वो तो सारे औरगनिक पदार्थे पदार्त जो है ये जय बडूं झाय। जो कार्बनीक पदार्त थे वही जय बडूं हैं ये हमें पता है। अब कार्बनिक पदार्त के जय बडू हैं वह बने पिर परोटीन लेपेटो आंजो कुछ दुछ संपकी भी शरह दोधुक्त आज़े ही तो था है अब 1914 तो क्या मिलेगा तो अकार्बनिक पदार्थ को हमें खोजना है यह कैसे होता है तो इसके लिए हम लोग करेंगे क्यामिकल एनलेसिस अब ये इतना एंग्लिस तो सभी को पता होता है कि chemical analysis का मतलब वही परिक्षण करना होता है हम परिक्षण करते हैं तो मानलो हमको एक कोशिका ले लिए और उसका हम क्याम करने वाले हैं प्रासाइनिक परिक्षण अब हम करने वाले हैं तो फिर से अगेन वही लिया हमने कोश अगर हम धाले हैं तो में मतलब अगर हम चेक करें मानलो हम तुक है हमने इसका वैट चकिया होगा तो वेत अगर वेत वेत कहती है मैंने इसका चेक किया होगा तो फिर इसका वेट में क्या अंसर आएगा ठीक है तो अगर मान लो और्गनिक इन और्गनिक यहाँ पर यह पदार उर्फागे ठीक है, ओर्गनिक और आ गया और कौन आ गया? इनलगनिक तो यहाँ पर यह मान लेते हैं अगर इसका अपन wait check किये होते हैं तो भार check किया होता तो हमने इसका wait आता, wet wait ठीक है? वेट आने, मतलब इसे अपन कहेंगे कि दरव्यमान कहेंगे उसे सुष्क नहीं, क्या बलते हैं ही हिंदी में नम दरव्यमान, ठीक है मुखे दरव्यमान जो होता है वेट, वेट निकालेंगे यहाँ पर, ठीक है क्योंकि इस समय जो है, इसके पास organic पदार्थ भी है ५ इसके पास हिस्सम्हे और तो लेचा गया और इनगनीक पदार्थभी है और इहां पर जो है भार का परिक्षन अगर हम करेंगे तो ये भार के परिक्षन में एक बात निकल कर आएगे कि पानी है इसलिए वो नम भार है यह पॉइंट याद राखना वेट ज्यादा एक इंगलिश में ज्यादा वर्ड यूज होता है इसके लिए वेट वेट पर इंपॉर्ड़न है उखा दिया इसका मतलब क्या है भाई हमने पानी उड़ा दिया पानी उड़ा दिया वेपराइजिशन करवा दिया पानी हटा दिया पानी हटा दिया तो शुष कोशिका हमें यहां पर दिखाई देगी ठीक है अब हमें यहां पर दिखाई देगी सुष कोशिका आपको दि करते हूइ हैं कि कमशन कर दिया हैवारे पुटने को होता है तेहन करने के parents कि पता है ऑद हमारे पस यह पदार थिखेता है ना गरोड़ कि यह तने science के और पार कीने से अब जितने भी helping तो जैसे ही हम जलाएंगे तो हमारा पूरा कार्बनिक पदार्थ जो है वो क्या हो गया चला गया तो सारे के सारे कार्बनिक पदार्थ जो हमने जलाएंगे तो बचा क्या होगा जब कार्बनिक पदार्थ पूरा उड़ ही गया तो बचा हुआ पदार्थ इसको कोशिका से बचा कौन तो सिर्फ अब बचा हुआ है इनके पास अकार्बनिक पदार्थ क्या बचा हुआ है अक तो बेटा एक बात समझ मैं कि देखो बड़ा कहानी एकदम सिंपल सा फ्लो चार्ट में समझना ज्यादा लंबा चोड़ा पढ़ने की जुरत नहीं है सिंपल सा पॉइंट है कि दो चीज़े यहां से हो सकती है ठीक है और उन दो चीज़ों पर अपना फोकस करना ठीक है बर्न कर दिया तो देखो हमारे पास एक पत्ती है एक सेल है एक कोशिका है हमने देखा कि कोशिका के पास में दीन चीज़े हो सकती है वाटर और अरगनिक प बड़ािक फैय के इसे बीकषच स्वाला है। जिसमें कार्बनीक है और आपर पदातल है वो क्या हुआ हुआा पानी को हताने से ही आप बचा कौन ऑर्गनीक और इन और्गनीक इसमें सब औरगनीक को कैसे हटाएssa और्गनिक को हटाने के लिए हमने उसमें जला दिया जलाया तो क्या हुआ जलाना ओक्सिन के उपस्थिती में होता है तो कार्बन जो है वो कार्बन डायोकसाइड बनके चला गया कार्बनिक में दो ही थो हता है कार्बन और है ट्रोजन तो जो हमारा कार्बन है वो वहाँ पर उड़के चला गया ठीक है और अकार्बनिक पदार्थ जो है हमारे पास में अकार्बनिक पदार्थ बचा रहे गया अब इस अकारवनिक पदार्थ को हमें खोजना है कि अकारवनिक पदार्थ क्या है, कैसा है और उसमें क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, ठीक है, यह चीज हम, ठीक है अब यह अकारवनिक पदार्थ हमें मिल गया, अब इस सवाल का जवाब, मतलब कोशन पूछाता है कि अ अकार्बनिक पदार्थ हो कौन सकता है तो अकार्बनिक पदार्थ का ना कभी तुमसे कोई कोई स्वेश कोश्चन नहीं पूछा जाएगा कि अकार्बनिक पदार्थ कौन है क्या है कैसा है कि सब चीज नहीं आता है simple से question आएंगा क्या carbonic by दार्थ क्या होतें ज्यादततर इसमें जो है na millions number multiple बहुत सारे ions हो सबस्सक्रीज क्या होते हैं तो तुमसे क्या पूछा जा सकता है कि अब ions में क्या है तो मैं आपने को पहले ही बताए कि सबसे ज़्दिजा आयका हे सरवादिक पाया जाने वाला धनायन चीक है यह याद रखना यह कोशिका के अंदर इंट्रा सेललर बोल रहा हूं मैं याद रखना यह शब्दा आएगा इंट्रा सेललर मतलब अंतर कोशिके अंतरा कोशिकी एक कोशिका के अंदर हैं एक कोशिका के अंदर अंतरा कोशिका जो पदार्थ देखा जाएगा तो निसके अलाव आपके पास sodium A.N. इसके पास, macht magnesium A.N. Allella लाइन से 2-4 अपने इसाब से लिख ले ना कि इस रूप में पाया जाता है ये अब ये तो chemistry का पार्थ है यार तो chemistry में तो लो पढ़ ले ना कि magnesium令 Mg2 प्लस के फोर्म में sodium A.N. प्लस के फोर्म में nhiều कार्बोनेट है ये हैना सलफेट है ये पोटेशियम है ये केलशियम है ये यही सब तो अकार्बनिक पदार्थ होते हैं इन में कोई मसला ही नहीं तो अकार्बनिक पदार्थ को यादिकत नहीं लेकिन निकालते कैसे हैं कार्बनिक पदार्थ को ये प्रश्ण बोला जा सकता ह है तो हैसे में हमने शुष्प भार किसे निकाला पानी को निकाले के शुष्प भार आ गया और दूसरी बात कार्वनिक पदार को कैसे निकाला हमने असे कार्वनिक पदार को निकालने के लिए तहंने कर गया जला दिया तो जलाने से waterproof वाटर जो है वो हाइड्रोजन वाटर बन गया और कार्बन जो है कार्बन टायोसेट बनके निकल लिए कहानी अमारी यहां पर कम्प्लीट हो गई पदारत की अणूओं की और अणू के मटेरियल थी एक लाइन मत मैं लोड़ा सा हेंट कर दूं कि कभी-कभी जो है न यह जो क 800 Dalton से कम वाले सुक्ष्माड्यो कहलाएंगे और 800 Dalton से बड़े वाले वरियद अधरू कहलाएंगे गभी-कभी यह देटा एक हजार की आसपास में हो जाता है कभी-कभी यह देटा एक हजार के असपास में कभी अगर ऐसा कोश्शन दिया हुए कि 800 की जगे 1000 option आजाए तो आंसर 800 ही रहेगा लेकिन अगर 1000 वाले options कहीं पर रहें तो आप उसे 1000 भी मान सकते हैं कोई बहुत बड़ा दिक्कत नहीं होती आठ सो डॉल्टन भी authentic data है और 1000 भी authentic data है तो बहुत सारी books में जो है न सुक्षमाणू को 1000 मान रखा है कि micro और macro मैंने तुम्हें बता दिया ये micro molecules होते हैं और ये micro molecules होते हैं दोनों को हम लोगों ने पढ़ रखा है अब हमारे topic में इन दोनों के पास में एक चीज़ और आ जाएगी जैसे मान लो उपापचे पदार्थ उपापचे पदार्थ ये कोछ शब्द आते हैं जिसको हमको पढ़ना है और मेरी साथ से ने इस topic का सबसे जरूरी topic भी है उपापचे पदार्थ यह जो भी उपापचे में थोड़ा बहुत बनता नता है उसे उपापचे पदार्थ कहते हैं दो प्रकार की होते ही लोग एक को हम कह देंगे प्रात्मिक ठीक है एक को हम कह देते हैं प्रात्मिक उपापचे पदार्थ ठीक है प्राइमरी मेटा पोलाइट्स कह देते हैं और दूसरे का नाम हो जाएगा जिसे हम कह देंगे दृतियक उपापचाई पदार्थ उपापचाई पदार्थ वो हो गया प्रात्मिक और यह हो गया अमारे पास में दृतियक जेक है वो हो गया प्रात्मिक और यह हो गया तो दो प्रगार के अमारे पास में मडरेल हो सकते ह एक बड़ा important suppression बनता है इस topic का इस पर क्या सवाल आते हैं यह द्यान देते हैं तो देखो सबसे बहले चीज यह रहे है कि प्राथमिक और दुद्याग हम पता कैसे लगाई प्राथमिक कौन है दुद्याग कौन है तो प्राथमिक उपापचयी पदार्थ का मतलब होता है प्र एसे पदार्थ कि जो उपापचयी क्या बोले हमने उसे टारेक्टली एक लाइन का देफिनिशन याद रखने उपापचयी अभिक रियाओं में उपापचयी अभिकरियाय या physiological जियाद रखना अभे करियाओं में अभी करियाओं या फिर से अपन कहते हैं शारीर्कियर या जो भी लिखते होंगे शारीर की मैं एंग्लिश में लिखता हूँ वह पध्यान ले निः ढेणा व प्रत्यक्ष तौर पर इसे प्रत्यक्ष रूप से भाग लेते हैं तो यह चोटी से डेफिनीशन हो गई यह आपके लिए काम आ जाएगा ठीक है तो यह हो गया हमारा कारे निश्चित होगा और आवश्यक रहेगा अवश्यक होते हैं मतलब किसी कारे के लिए बड़े जरूरी से होंगे तो हम उसे कह देंगे कि प्राथमिक उपापचा है तो यह एकदम सीधा सा कॉंसेप्ट है कि प्रोटीन ठीक है यह जो हमको पता है वश्यक का फंक्शन हमको पता है कार्बो हाइड्रेट का फंक्शन हमको पता है तो यह जो जो पता है हमें वह बड़ी आसान बात हो यह सारे काम जो है वह प्राथमिक जीवों के द्वार जीवित या जीवों के द्वारा लिख सकते हैं जीविद जीव का मतलब वी जीवत होते हैं ठीक है यह इंदे में इसे डबल डबल लिखना पड़ जा रहा है तो यहां पर पॉइंट आ जाता है यह जीवों के द्वारा जीवों के द्वारा उत्पन होते हैं मतलब बनते हैं उत्पन होते हैं संस्लेशन होता है संस्लेशन होते हैं यह बात यहां पर आती है जीवों के द्वारा उत्पन होते हैं अब सवाल आता है दुतियक उपापजई पदार्थ तो जो दुतियक पादप याने प्लांट एंड फंकस आधी के दौरा यह एनिमल के दौरा बढ़ा कम बनता है कि दौरा बनते हैं Carrρα के दिखा गया है कि दौरा बनते हैं जो कुछuch भी बनता है हमको पता होता है क्या है बनते हैं इनका कोई विशेस मतलब ऐसा पता नहीं चलता कि इनका विशेस कारे क्या है विशेस मतलब कहना चाहिए physiological physiological का मतलब होता है शारीर की अकार की physiological importance नहीं होता महत्व नहीं होता मतलब ऐसा कुछ special महत्व नहीं है कि ये सरीर बना रहा हो है ना निर्माड कर रहा हूं महत्व है नहीं होता है तो यह पता नहीं होता क्यों है नहीं लेगा उपापचय में भाग नहीं लेगा अवश्चक है नो डाउट यह भी जरूरी होंगे लेकिन डारेक्टली कोई रियक्शन नहीं करवा रहे हैं डारेक्टली कोई पार्ट्सपेशन नहीं करवा रहे हैं मतलब हमें नहीं पता कि हाथ कान नाक मूँ तवच्छा कहीं कुछ बनाने में नहीं है हाँ कुछ है लेकिन उसका उस प्लांट में क्या रोल है वो प्लांट में क्या किसी अभिक्रिया में भाग लिया क्या किसी रेक्षन करवाया क्या उससे कोई उर्जा मिली क्या उससे कोई संरचना मिली ये नहीं पता ये नहीं पता मतलब नहीं बनाता अभी तो नहीं पता ना नहीं तो पता चल जाता तो कोई ऐसा physiological reaction अभी तक इसका नहीं पता चलता है कि ये कुछ special बना रहा है जबकि हम जिनका प्राथमिक की बात कर रहे हैं हमें पता रहता है कि ये संरचना बना रहा है यह उपापचय अभी क्रिया में उर्जा देने का काम कर रहा है उर्जा बना रहा है उर्जा तोड़ रहा है कुछ नपुस्तो कर रहा है जबकि इसके साथ ऐसा बिलकुल भी नहीं होता तो इसलिए याद रखना कि जो directly parts fit है वो प्राथमिक है और जो indirectly parts fit हो या फिर ना ही parts fit करे तो वो दुदियक उपापचय होता है और यहीं हमको पढ़ना है कि इसमें कौन कौन आएगा ये दुदियक उपापचय में कौन कौन आएगा क्या क्या हो सकता है ठीक है तो उपापचय में भाग लेगा useful for आवश्यक है आवश्यक होगा आवश्यक होगा मानों के लिए मतलब कहना चाहिए कि आर्थिक तोर पर मतलब बड़ा importance होगा है ना आर्थिक महत्व होगा इसका आर्थिक महत्व है ठीक है आर्थिक महत्व है है ठीक है आर्थिक महत्व है इसका हो सकता है मतलब यह काम आ सकता है तुम इसको बेच वेच के कुछ उपयोग कर सकते हैं लेकिन तुम है ऐसा नहीं लगेगा ख्यार यह काम तो थोड़ी होगा तो यह तुम काम खोजे होई वाला ठीक है यह तुम काम खोजे हो कि कोई क्यामिकल का तुम ड्रेक्स बना लो दवाई बना होगा उसको थोड़ी पता तक भाविश्च में तुम्हें टक्स की आवर्शकता पड़ेगी तो इसलिए यह दुद्यक वाला पार्ट है और यह जो है वह प्राथिमिक वाला भाग कहलाता है अब इन दोनों के बीच में एक बड़ा यह बात बहुत पुछी जाती है कि कौन कौन से यहां पर इनके दुद्यक उपापचय होते हैं हमको यह पढ़ लिना चाहिए कि दुद्यक उपापचय कहते हैं और मैं मॉस्ट इंपोर्टन टॉपिक पढ़ा रहा हूँ और उमेर तुम्हें यह समझ में आ गया होगा कि हम किसे प्राथमिक उपचय कह रहें किसे जिसका identical function नहीं है जिसका identical function नहीं है जिसका कोई physiological पता नहीं है कि वो अभी क्रिया में भाग ले रहा है कि नहीं ली रहा है उपापचय में भाग ले रहा है कि नहीं ली रहा है वो हमारा प्राथमिक है और जिसका सब कुछ पता है वो प्राथमिक है प्राथमिक लगबक समान पौधों में जन्तूओं में लगबग जितने वे भी हैं उनमें प्रोटीन तो प्रोटीन है वशा तो वशा है लिपिड तो लिपिड है सब में होता है लेकिन जो दुदियक उपापचे होते सब में समान नहीं होता है तो आईए आते हैं दुद्यक उपापचे में कि दुद्यक उपापचे पदार्थ क्या हो सकता है तो दुद्यक उपापचे उपापचे पदार्थ ये क्या हो सकता है ये अभी हम देखेंगे दुद्यक उपापचे पदार्थ ये बाट आएगा हमारा तो इस पदार्थ में अगर हम देखें कि दुदिया कुपा पचे पदार्थ क्या के जनरली कर सकता है तो हम दो ही चीज देखते हैं कि यह पदार्थ है और यह वो रिक्षन है जो करने वाला है जो होगा यहां पर ठीक है तो इस पे अपन पॉइंट बना लेते हैं अब ज़रूद नहीं है जैसे एक आता है कैरोटिनॉइट ठीक है कैरोटिनॉइट इसे अपन कहते हैं और इसके अलावा एक और वर्ड आ जाता है जिसे अपन कहते हैं जैन्थोफिल अब देखो यह जो है ना कैरोटिनॉइट से जैन्थोफिल जो है और इसके अलावा फाइको यह आते हैं, तो जेंथो फिल के तो फिर भी थोड़े बहुत function है, एंथोसाइन के कुछ खाथ function यहां पर नज़र नहीं आते हैं, तो जेंथो फिल के थोड़े बहुत function है, वो याद रखना है, यह दो NCIT लिख रखे हैं, दो ही लिखो, तीसरा फिर अभी बताऊं गाद में, यह दो शब्द आप देखे होगे आपने कि एंथोसाइनीन जो है ना वो बनाता है क्या मतलब जो हमारे पैटल्स होते है ना पॉधों की मतलब प्लांट की पंखुडिया होती है उसका रंग बनाता है अब रंग हमको देखने में बड़ा सुंदर लगता है वो बहुरे को भी अट्रेक्ट करता है लेकिन क्या उसका कोई physiological reaction है क्या उससे कोई उपापचय अभिक्रिया कर रहा है क्या उसके सरीर में उसका कोई खास फायदा हो रहा है कि सिरुफ परागन करने के लिए उसमें अपने आपको रंग को बदा दिया गाजर का लाल रंग या फिर वो अब दलपुंज का रंग बनाता है तो उस रंग का उसकी अभिक्रियाओं से कोई खास लिना देना नहीं होता तो वर्णा का आ जाता है इसके बाद आजाता है essential oils इसे अपन कहते हैं तो इसे अपन कहते है आवश्यक essential oil आवश्यक तेल ओवश्यक मतलब कुछ विशेस प्रकार के तेल हैं जिशे हम लोग essential मानते हैं लेकिन वह essential है कि नहीं वो ही जाने लेकिन आवश्यक तेल हम माचन लेते हैं तीक है इसे कहा जाता है salmon, grass oil मतलब इसे हम क्या कहेंगी हिंदी में लेमन याने नीबू घास का तेल ठीक है यह मतलब यह काम करता है नीबू और घास का तेल जो वर्ड आता है यह यह इसनस्यल ऑईल में आता है यह आप से क्रॉस कोष्चन में बहुत पूछा जाएगा ठीक है वो जब आएंगे न क्या नाम है इसका मैच दी फॉलिविंग तो ऐसे में बहुत कोशन पूछी देंगे का आवश्यक तेल कौन सा है तो याद रखना आवश्यक तेल जो है लेमन ग्रास ओईल है इसके बाद एक आता है इसे अपन कहते हैं तर्पिनॉइट अब तर्पिनॉइट तो वही जाते हैं तर्पीन वर्प सकते हैं अब यह हिंदी में बड़ा मुश्किल हो जाता है लिकना इंग्लिश अलग नाम अलग मोनो टर्पीन और उसके बाद एक और वर्ड आता है डाई टर्पीन तो यह तो इतने यह तीन तुम्हें एकदम आसानी से याद हो जाएंगे देखो यार मतलब तेल भुला है कैरेटीनॉइट्स हैं यह वाला 2019 में भी इसमें प्रीविश एर कोश्चन है आवश्यक तेल जो है नीबू घास का तेल है तो यह तो तुम से बनी जाएगा इसमें कोई दिक्कत नहीं है इसमें कोई मसला नहीं आता तर्पीन्स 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 ऐसा लिख देते है यह हो गया फिर इसके बाद हमारे पास में कुछ इस्पेशल इस्पेशल टाइप क्या आते हैं जिन में से एक आता है ड्रक्स यह बड़ा पूछा जाएगा ड्रक्स कौन है तो ट्रक्स में आता है एक वर्ड आता है अबरिन बड़ा से इंगलिश में लिख देता हूं यार इंदी में बड़ा- बड़ा दिक्कत हो रहा था और एक नाम है रिसंद एक का नाम है जो है ना बरिंसे इलत है रन्ड के तेल से मिलता है रन्ड से मिलता है यह अर्ण से मिलेगा यह दोनों के दोनों जो हैं जहर है toxins जहर समझ मैं मेरी बात इसके बाद हमारे पास पांचवे number का एक और पाट आएगा ध्यान से सुलते चलना इससे धीरे धीरे पढ़ा रहा हूं इह मिलता है हल्दी से हल्दी से प्राप्थ होता है यह Gall challenge जो है हल्दी से प्राप्त होगा यह कुछ-कुछ एक्स्ट्रा बाते हैं नहीं लिखी हुई वह में लिख देता हूं विन-ब्लास्टिन की वह थेरपी में काम आता है इसके बाद छटवे नंबर पर कुछ वर्ड होते हैं लैक्टिन्स ठीक है तो लैक्टिन्स जो है अरे या क्यमिकल होते हैं इनका नाम होता है इनके पास में नॉर्मलन वर्ड जायेगा असे वैंशो हो विलिन ए ये ना मागे ये 2019 का question है ठीक है कि कौन कहना विलिन ए क्या है कौन कहना विलिन ए लैक्तिन से sir last class में से question भी पूछा था मैं है तुमसे है ना कौन कहना विलिन ए जो है ये word याग रखना ठीक है अब इसके बाद हमारे हमारे पास में और क्या आ सकता है इसके अलाववा और हमारे पास में आ सकता है कि लास्ट पॉइंट पर सेवंत नंबर पर कुछ आ राकलाईट्स थे घृष क्यों थे टीकिले लगोट मैं एक्रील्लॉ यह याद नहीं होता है बच्चों से इसलिए धीरे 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 पैक्टिस करेंगे और इसका रिवीजन भी करवा दूगा मैं आपको तो कोई दिक्कत की बात नहीं अब हमारे पास में साथ के बाद आठवे नंबर पे एक और पदार्थ आ जाता है बस लिख लेना कि जिसे हम कहेंगे बहुलक पदार्थ तो बहुलक वाले पदार्थ में हमारे पास में क्या जाएगा जैसे आगया रबर ठीक है रबर आगया गम गोंद ठीक है ये जो है हमार खतम बिटा और एक बार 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 इसको अब थोड़ा सा तुम्हें revision करना होगा ठीक है बार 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 रिवीजन करना होगी कौन किसमे क्या क्या आ सकता है और कैसे आ सकता है ठीक है पहुलक पदार्थ में यहां पर cellulose हो गया यह बात ठीक है तो हो गई बकाने खतम complete बेटा यह आठ नाम के हमारे पास में जो टॉपिक है उसको याद कर लेना ठीक है और तुम्हें अगर इसका किसी का ये कहाले को इंग्लेश में लेक दिया मैने तो कौन कहने विलिन ए ची betyou azul झालो बस खतम और किया ये तो तो तुम्हारी कहान ही हो गई बस ध्यान से इतना पढ़ लिए तो तुम्हारी कहान ही दन तो तुम्हें क्रोस कोश्चन करना होगा बार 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 पढ़ना होगा और रिवीजन करना होगा एक एक सांत में ठीक है अब चलो एक बार यहीं पर सांत में रिवीजन करें तो लिख सकते हो, alkaloids, alkaloid ये हिंदी यही दिक्कत है, मैं adoid लिख दिया हूँ तो देख ले न, alkaloid को इंग्लिश में ऐसी कहते है, morphine, codicine, adi, इसके बाद हमारे पास पर terpenoids है, monoterpenes, diterpenes, आवश्चक तेल, नेबु घास का तेल, ठीक है, toxins जो है, abarin और racin है, lactins जो है, concan naveline A है, drugs, windblastin, gugurmin है, baulagpadarth, rubbergons, cellulose है, मैं तो एकी बात कहूँगा, कि दो तीन बार याद करो, मैं तुमें, एक देखो, कुछ बड़ी चीज नहीं है, तुम आसानी से न, तीन चीज तो एकदम, पॉइंट में, चार पॉइंट को याद कर सकतो, आठ है टोटल, और एक एकजामपल होगे, हमारे पास में, मतलब करोटिनोइट, ये दोनों खदम होगे, फिर क्या बचा, एक और याद हो सकता है, जो इद्दम आसानी से शब्द में दिखा हुआ, lemon gross oil, और वो है हमारा essential oil, मतलब आवश्यक तेल है, ये दो बाते खदम होगे, फिर जब य जैसी दो बाते खदम होगे, तो तीसरे νपर पे एक और याद हो सकता है, जिसे अपन कहता है, तर्पिनोइट्स, तो लगबग उसे से मिलता जुलता है, तो monoturpenes और diterpenes,аша में दो यह दो यहाँ पर हो जाते है, फिर हमारे पास आते हैं मतलब है टॉक्सिन पदार्थ अबरिन और रिसन टॉक्सिन पदार्थ कौन है अबरिन और रिसन ये दो हो गए फिर आगया हमारे पास में अलकलोईड, मॉर्फिन और कोडिन ठीक है फिर हमारे पास में आगया हमारे पास बहुलग बहुलग पदा आप में ये जो बचा कौन सा रबर गोंद ये सारे चीज़ आ जाती है तो बस एक बर ध्यान से बस इसको अच्छे से पढ़ने का है कानिया एकदम आचानी से बन जाएंगे तो टॉपिक यहां पर ध्यान रखिए इसको अच्छे से एक बार रिवीजन करना क्योंकि जरूरी टॉपिक है बड़ा इंपोर्टेंट सा टॉपिक है इसको बड़िया ध्यान से पढ़ लेना इक पर ठीक है तो ये पोश्चन जो हमारा ये कंप्रेट हो गया ना इसको थोड के पास विन ब्लास्टिन और हमारे पास जो करकुमिन है ये हमारे ड्रक्स है अलकलोइट में जो है मॉर्फिन कोडिन से होते हैं और बाकी दो चार बार पढ़ोगे तो याद आ जाएगा ठीक है डिवीजन कर लेना चलिए जनाब अब स्टार्ट करते हैं यहां से हम पढ़ रहे हैं और उसमें से हमारे पास सबसे पहला पदार्थ हमान लेते हैं अमीनो अमला हम पहला पढ़ने वाले हैं अमीनो अमला मतलब यह छोटे चोटे यूनिट है उनको पढ़ने वाले हैं तो अमीनो अमला के बारे में क्या जानते हो तुम क्या जानते हो सबसे पहले पूल में आएगा ये ये जो पूल है इसका वो acid soluble में है मतलब गुलनशील है इसे shortcut में लिख लेना ASP ठीक है अब ये जो soluble pool में है इसका मतलब ये है कि इसका जो 800 Dalton से कम हुगा 800 Dalton से कम हुगा ये बात भी याद रखना मतलब हमेंश प्रतिस्थापित मेथेन हम बना रहे हैं अब प्रतिस्थापित मेथेन का मतलब कारबन, वह सीटर हाई होता है। झाम सामने तिना मेधन, काधा ननी कि एक धोता है आले मेधन। कील करके कि लगबाग सारे नगे सार फच्दी, क स्टतरा हुआने चीजर दीन. तो कार्बन के साथ में मैंने यहां पर अभी मान लो उपर हाइड्रोजन ही है इधर हाइड्रोजन की जगए ना C double bond OOH यहां ने कार्बोक्सलिक ग्रुप जोड़ दिया वैसे यह सब बनाने की जुरूद दिरेक्ली बना देता हूँ है C double OH ठीक है C double OH यहां पर बना दिये और यहां पर आगया हमारे पास में मान लेते हैं अलकाइल समूँ और यहां पर हम जोड़ देते हैं NH2 ठीक है तो एक साथ अगर मान लेते हैं तीन कार्बोक्सलिक समूँ हमने हट तीन काहिड्रोजन हटाए एक में कार्बोक्सलिक समूँ जोड़ दिया एक में आर याने अलकि इनका प्रते स्थापन करके हमने यहां पर अमीनो अमल बना लिया तो हमारे सरीर में जितने भी अमीनो अमल हैं यह अमीनो अमल देखो अमीनो अमल का फॉर्मूला आप से कहा जाए फॉर्मूला पताओ तो आप अमीनो अमल का फॉर्मूला यही है यह बेसिक फॉर्मूला की क कार्बन के एक तरफ कार्बोक्सिल्विक समूओ कार्बन के एक तरफ एमीन समूओ कार्बन के एक तरफ हाइड्रकार्बन वाला लकिल चुड्रक। समूओ और हईड्रोजं अलकिल मतलब क्या होता है CS 3,C2H5,C3,C7C3. के लिए और क्या है यही सब चुड़ता हुआ चला जाएगा यह अमीनोसिट का फॉर्मूला हो गया और डिटेल करें तो पता यह चलता है भाई कि अब इसके बारे में बताओ कि क्या क्या जानते हो तो अमीनो अमल की गुण के अब यहां पर टॉपिक आ जाएगा अमीनो अम का ट्रोजन है इधर की तरफ में मालेते हैं अल्किल तपमू है चीडबल बॉंड ऑँ है और स्ट्पॉं मतलब सी डबल ब todavía और एच अल्किल समू ये पहली बात हो गई दूसरी बात हो गई सी डबलो एच जो होता है ये हमारा समू है कार बॉक्स से लिख समू है ये हमारे पास में दूसरा समू हमारे पास में क्या है बिटा जी एनस्टू एमीन ग्रूप है ये ठीक है एमीन समू है हमारे पास में और एच तो है ही हाइड्रोजन एच क्या है हमारे पास हाइड्रोजन तो चार समू है हमारे पास में यह याद रख लेना अब इसकी प्रॉपर्टीज में अगर हम देखें तो क्या क्या समझ में आता है तो देखो मैं तीन बात बताता हूँ आपको इसके पास में है क्या क्या सबसे पहले पूछे देगा amino acid में क्या होता है इसमें alpha क्या बोला मैंने इसमें alpha carbon युक्त होता है ठीक है और इस वज़े से इन साभी के सभी को हम कहते हैं alpha amino aml ये पहली property है जो किसी हम amino acid में देखते हैं उसका नाम है alpha amino acid क्यों क्योंकि यार उसके पास alpha carbon है और क्या होता alpha carbon ये तों क्यमेस्ट्य में पढ़ो गई मैंने hint कर दिया क्रियात्मा समू के बाद वाला पहला carbon alpha carbon होता है दूसरी चीज एक और खास बात होती है कि मानलो इसे हम लोग घोल दिये कहीं पर दो समू दिख रहा है दो समू दिख रहे ये पहला property हो गया दूसरा property य लिखा हुआ है फिर अगेन वही बात हो गई सी डबल ओएच और यहां पर ओएच इधर पर होता है मान लेते हैं NH2 यह पाट आता है और यहां पर अलकेल समू है मान लेते हैं इसको आमने किसी पानी में घोला जब वाचर में इसे डिजॉल्व करते हैं तो क्या है इनके पा बस उतना डारेक्ली इसली बतायता हूं सी डबल बॉंड ओ और ओ आ जाता है माइनस इसने हाइड्रोजन को डोनेट कर दिया यह हो गया भी अलकेल समू और यह होता है एमेन समू इसने एक एकसेप्ट कर लिया यह पॉजटिव हो गया अब अगर तुम्हें एक बात ध्यान समू है यह एकसेप्ट करता है यह बात को बात है इस तरÍके से इसने ओपो डोनेट किया एक बात दो डोनेट करें ओड़े गहा यह मानले यह एकसेप्ट कर लिया तो जब भी हम घुल में घुले में द्व जलमें गुलंशील होने पर एक साथ यह देखा जाता है कि एक ही अमीनो अमल में दो प्रकार की प्रवित्ति है चारिए भी यह और इसे आपर इसे जवीटर आयन तो दूसरी प्रापर्टी आपसे पूछा जाएगा कि अमीनों अमल में जवीटर आयन सोते हैं और आप अगर कुछ करने की ज़रुरत नहीं है बस इतना बता देना भाई कि जवीटर आयन मतलब एक ऐसा आयन जहां पर जवीटर आयन मतलब एक AG कर्बंपर प्रेजेंट रहें हैं वसे अपन इंके पास पाया जाता है पहला तो हो गेलफ कार्बंफ और दूसरा बात होगे हमारे पास ब्लbor रहें हैं ऑर समानने मतलब आप शल्मै घोलने पर दो प्रकार से प्रॉपर्टी हो सकती है या तो अमलीता वाली या तो छारीता वाली अभी तो सबको पता है यार ये अमली समू है ये छारी समू है अमली समू वाला जो है उसे अमलीता प्रतान करता है छारीता तो हो स्ट्विस करें ग्रोद कर एकुको माइनस समुह है यहाँ पर प्लेस और मायनस एक साथ हुपस्थित नो और यमkom है कि मैं घेट बारएंस होई तो यहते हुपस्थिता है इस तरीके से अब सवाल pend… आप लोग केमेस्ट्री में ही पढ़ेंगे लेकिन एक बात ही आती किसे मानलो कार्बन है हमारे पास उपर में हाइड्रोजन है फिर यहाँ पर हो गया C double bond O और यह हो गया OH यहाँ पर लिखा हुआ है R अब यहाँ पर हो गया मानलो NH2 एक शब्द आता है किसे अपन कहते हैं किरेलत किरेलता का मतलब होता है अध्या रोपित होना एक दूसरे के उपर में तो चार अलग अलग प्रकार के यहाँ पर आपको समू दिखाई दे रहे हैं और चार अलग अलग प्रकार के समू होने की वज़े से जब एक Aminocet को दूसरे Aminocet के उपर उसे दुरुणता कहते हैं ज यहाँ पर पॉइंट आता है एक और चीज आ जाती है जिसे अपन कहते हैं किरेलिटी किरेलता और किरेलता का मतलब यह होता है कि एक Aminocet अमल यह होता है अध्यारोपित नहीं होगा इसका मतलब यह है कि मानलो हमने यह बनाये चार है ठीक है अब दूसरा Aminocet अमल अगर हम लोग देखें तो एक दूसरे के बराबर प्रतिविंब कभी नहीं बनेगी ठीक है बराबर प्रतिविंब नहीं बनते है एक्जेक्ट प्रतिवि प्रतिविंब नहीं सकते हैं इसलिए इसको किरेलता कहते हैं ठीक है इसका एक और रिजन होता है कि यहां कार्बन की इसका एक और रिजन निकल घराता है कार्बन की चारो सैयोजक्ता ये भी प्रोपर्टी है सैयोजक्ता जब सारी सैयोजक्ता जो है अलग-अलग क्या बोला मैंने इसे सारी सैयोजक्ता जो है अलग-अलग समू से अलग-अलग प्रकार के समू से पूरी हुई हूँ, उनकी सहयोजक्ता पूरी करने के लिए पूरी हूँ, हम उसे किरेलिटी कहते हैं, क्या कहते हैं उसे किरेलिटी कहते हैं, तो जहां पर भी चीजे जोड़ी जाती हैं, जहां पर भी चीजे बनती हैं, उस समू को हम लोग य को हमेशा देखना तीन प्रॉपर्टी हमेशा आपको दिखाई देगी और ये तीसरी ही प्रॉपर्टी आपके पास में याद रखना आपके किसी भी amino acid में रहती है और वो आपको याद रहना चाहिए यूँकि इसके बिना कहानी नहीं बन पाईगी तो केरलेटी का कॉंसेप्ट ऐसे तरीके से आप याद रखो कि चीज़े आपको बननी चाहिए ठीक है अब ये तीन प्रॉपर्टी की अधार पर यहां इन्ही अधार पर कुल मतलब आर की अधार पर आर परिवर्तित रहता है बाकी सभी समान रहेंगे परिवर्तित रहता है ठीक है अब आर बस बदलता है बाकी सब समान रहेगा हमेशा हर आमाईनोसिड में यहां कुल आर के अधार पर यहां आर के प्रकार पर प्रकार के आर रहेंगे आधार पर कुल 21 amino acid है कुल 21 amino aml है, मतलब पाई जाते हैं कितने total, 21 aml पाई जाते हैं और वो 21 aml कौन है, वो फिर हम लोग यहाँ पर देखेंगे और उसको अपन पढ़ने वाले 21 aml कौन है, कहाँ है, कैसे रहता है, क्या क्या चीज़े उसके पास होती है और कैसे हमको पढ़ना रहता है ठीक है, तो चलिए, start करते हैं यहाँ पर तो सबसे पहला चीज़ एक बड़ा important सा पूछा जा सकता है इस topic की ओपर में जैसे अपन कहते हैं, biosynthesis ठीक है, biosynthesis of amino aml तो देखो भाई, हमारे सरीर में amino acid दो प्रकार के होते हैं amino acid दो प्रकार के होते हैं, एक कुबलते आवश्चक एक को कहते हैं, अनावश्चक एक की जरूरत होती है, और एक की जरूरत नहीं होती अब ये जरूरत और ना जरूरत की बात क्या होती है कि मान लोग कुछ हमीनियोसेट हमारे सरीर में बन जाते हैं, जो बन जाते हैं वो आवश्यक नहीं है, जो नहीं बन पाते तो फिर क्या करना पड़ेगा, हमें अपने भोजन से उन्हें लेना पड़ेगा, वो ऐसे हम अपने भोजन में खाते हैं, वो आवश वर्तित करके बना लेगा मतलब बना तो लेगा अब यह तो बात हो गए हमारी लेकिन प्ण। पधों में कैसे होता है तो प्धे क्या करते हैं भाई प्धे संस्लेशन करने के लिए इनके पास में कुछ नई नई चीजे होती जिसे अपन कहते हैं keto acids और ये बड़ा important सा point होगा इसको बड़ा ध्यान से समझना तो biosynthesis of amino acid in plant तो मान लो सबसे पहले मैं बताने जा रहा हूँ आपको plants के बारे में कि plants में ये कैसे हो रहा होगा plants में ये कैसे हो रहा होगा plants में यहाँ पर याद रखना तो ये याद रखना इन plants यहाँ alpha keto अमल की मदद से होता है यह keto अमल की मदद से होता है ठीक है यह keto अमल की मदद से होता है keto अमल जो है यहाँ पर important role play करता है कीटो अमल की मदश्य होता अब कीटो अमल क्या होता है थोड़ा गौर करना मेरी बात पर ठीक है कीटो अमल क्या है और कैसे हम इसको बनाएंगे तो देखो यार कीटो अमल का मतलब होता है पहले इनके पास R हुआ करता था C double bond O हुआ करता था और C double O H था और यहां पर R था एक समू कीटोन का समू था और एक अमल का समू था यह हमको पता होना चाहिए एक कीटोन का समू था और एक अमल का समू था यह दोनों समू हमको पत तो जैसे ही यहाँ पर हमने amine group डाला यह point याद रखना amine group डाला तो amine group के डालते ही अब क्या हो गया आर तो था ही carbon जो अब किसके साथ direction कर दिया NS2 से उसके बाद C double bond O और उसके बाद हमारे पास हो गया H तो keto group यह जो होता है इसे अफन कहते हैं alpha keto acid क्या कहते हम इसे यहाँ पर इसे alpha keto acid ध्यान दीजेगा म키री बात को alpha keto acid यह जो होता है यह acid जो है आगे जाकर फिर बनाएगा तो इसे आगे ले जाकर जो हमने acid बना दिया और यह alpha keto acid से इसे बन गया थे यह पहली बात ये acid बन गया, carbon को change करते चले जाएंगे, और हमारे पास हमें acid बनता चला जाएगा, तो ये acid होता है, पहला glutamic acid शब से पहली बार बनाया गया, सब से पहले पहले बनाया गया, फिर तो उसी से बना-बना कर उप्यो किये गए, लेकिन सब से पहले जो बनाया गया होगा, वो glutamic acid रहा होगा, ठीक है, यह point याद रखना, तो यह हमारे पास में keto acid है, इसका हमने ketone पे NS3 को जोड़ा, तो वो X के साथ oxygen वहां से गायब हो गया, और मान लेते हैं, हम लोग amine group जोड़ दिये, तो NS2 वहां पर जोड़ कर, अब acid बना लिया, वो भी keto acid से बनाया है, और उसी से हमें से आगे चीजें चलती रहती है, और यही point आता है, ठीक है, तो चली, आगे point पे आते हैं, जैसे जैसे आप उसे reaction करते चले जाएंगे, वैसा वैसा यह आगे topic बनता चला जाएगा, यह acid हो गया, फिर 3-4 और acid हैं, जिसे मैं आगे आपको ड बनाने में मदद करते हैं, ठीक है, तो जैसे मालोग हमारे पास oxaloacetic acid है, वो भी amino acid बनाएगा, इस सब लोग acid बनाने में मदद करते हैं, अब सवाल आता है directly point, की keto acid से बने, यह point याद रख लेना, अब point आता है type of amino acid, यह word आता है, बहुत जरूर, type of amino acid, कौन-कौन से प्रक हमने बनाया आवश्यक्ता के आधार पर, जब हम कह रहे हैं कि आवश्यक्ता के आधार पर कर रहे हैं, तो हमारे पास में दो प्रकार से हो जाता है, एक तो हम कहते हैं आवश्यक, और जब मैं कह रहा हूँ आवश्यक, इसका मतलब यह है कि वो essential है, essential का मतलब क्या है, फिर ह non-essential जिसकी आवश्यक्ता हमें नहीं है ठीक है जिसकी आवश्यक्ता हमें नहीं है तो हमें आवश्यक्ता इनकी है और उनकी आवश्यक्ता नहीं है यह दो पॉइंट निकल कर आता है तो यह हमारा essential हो गया और ये हमारा अनावश्यक याने non essential हो गया अब दोनों पर देखते हैं कि essential और non essential के बीच में major difference है क्या ये point पड़ेंगा तो आवश्यक और अनावश्यक के बीच में ये topic आता है कि यह हमारे आवश्यक जो है यह भोजन में अनुपस्थित है क्या बुला मैंने इसे बोजन में अनुपस्थित है तो जो बोजन में अनुपस्थित है absent है अनुपस्थित है उसे हम कह देंगे कि वो आवश्यक है तो कहा खाईए भाई बोजन में अनुपस्थित है पूरती होती है बोजन से नहीं होता तो क्या करेंगे भाई भोजन से पूर्ती होती है किसे पूर्ती होती है बोजन से पूर्ती होती है तो जिसे बोजन से हम लेते हैं वो आवश्यक है और जो अनावश्यक है यहाँ सरीर में ही संसलेशित हो जाता है क्या हो जाता है सरीर में ही संसलेशित हो जाता है और जो हमारे सरीर में ही संसलेशित हो जाता है तो उसके लिए हमें कोई दिक्कत ही नहीं है तो यह भोजन में अनुपस्थित रहेगा बोजन में क्या रहेगा अनुपस्थित तो यह हमारे भोजन में अनुपस्थित है मेरे बच्चे यह याद रखना वो भोजन में प्रेज और यह advertisement है that is why essential or non-essential कौन है इस में से essential, कौन है इस में से non-essential फिर हम इसकी कहानी हम फिर हम इसकानी हम गड़ लेंगे पढ़ लेंगे next class मैं इतनी बातें यहां पर ध्यान रख लो just वेलो, ठीक है चलो आज की कहानी आपे समाप लो ई इसलिए दीरे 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 पढ़ने के कोशिश क्या करो, जब बड़ा टॉपिक आए अराम से पढ़ो, तो जब आज टॉपिक पढ़ जाएंगे तो दो-तीन क्लास से फिर अपन एक्श्ट्रा भगाना शुरू करतेंगे, कहानिया याद रखो चलो अब हम इसके उपर कुछ प्रिस कर लेते हैं आज मैंने क्या बता है प्राइमरी मेटाबोलेट्स, सकेंडरी मेटाबोलेट्स और यह सारी चीज चलो प्रिस करते हैं इसके उपर में सबसे पहला प्रिश्ण देखो अभी यह जो चीज नहीं पड़े में ऑफ जो हमारे पास में कोण कौन सा आवश्चक नहीं है यह फिलहालनम भी से का। आरिक डुफीर इंटलिडिकल. आपने भी नापार कर लेंगे ए तो जयसे हमारे पास इस इसमें से option ऐसा निकाल सकते हो तुम लोग कि जनरली जो है हमारे पास में जो कौन-कौन सा answer इन में से हो सकता है तो lysine तो है, glycine भी है इन में से ठीक है, देख लेते हैं एक बार, tryptophan भी है, welline भी है, इसमें जो histamine है हमारे पास में, वो भी answer है इन में से, हिस्तामीन हो सकता इसके बाद वेलाइन भी है, लाइसिन है, ट्रिप्टोफेन भी है, अनिवार अमीनोमलका, ठीक है, मतलब एसेंशियल जो हमारे पास अमाइनो इसिड है, वो कौन-कौन हो सकता है, फिनाइल एलनीन है, सही बात है, ग्लुटामिक एसिड तो नहीं है, एक है मेथियोनिन नहीं है, एलनीन नहीं है, यह आरजनीन, मेरे इसाब से सबसे ज़्यादा सही आंसर जो है, वो लाइसिन, परफेक्ट है, ग्लाइसिन, यह भी नहीं होगा, इसका यह आंसर ना, यह वाला गलत हो गया, ग्लाइसिन, मैं इसका ट्रिक से तो मैं बता दूंगा, कि मैं कैसे इसका आ Arginine, Asparginin यह तो दोनों नहीं होते ँडिक है यह दोनों नहीं होते हैं तो बचा कुछा जो जो और वह सेकेंड है स्टामिन होता है उआ है तो सही हम हैं तो आंसर सही हो और यह निकाला किन शुर मैं यह उसके निक्षर्ट को अब हैं। सबसेह आप नहीं सीह्गतitब कुम्हाते फिरल संट निली तो आपstyल कॉछ न काउdoes Orthodox सही है .. से ठीक है देखो आवाश्यक तेल तो तुमको सोचने की जरुवती नहीं है मैं कह रहा था नीबू घास तेल ठीक है अलकलोइड कौन होता है यह और भाई एबरीन औरेसियन और शदिया जो है वेनलास्टेन करुकमिन है तो टी का हो जाएगा फास्ट, C का हो जाएगा फॉर्थ, C का फॉर्थ और Б का थर्ड तो आंसर हो जाएगा फस्ट आंसर ठीक, आजाओ कोशन नम्बर थर्ड पर निम्न में कौन से बहुलक नहीं वो एक लखी रहता है हमेशा अब आगे question number 4 पे बिटा दिये गए समुगों में कौन सा विकल्प द्वीतियक उपापचे के लिए सही है कौन-कौन द्वीतियक उपापचे के लिए सही है ठीक है windblastin, morphin, codin, concannavalin कौन kevalin होगी कोई हिंदिम कहीं जए kailin को kailin को kailin यहां पर lycine और यह जो lycine और आरजिन है न अमीनौ अमले है यह answer गलत हो गया glycine अमांaster गलत हो गया यह भी गलत हो गया तो answer हो जाएगा first यह तो पढ़े है ना मोग यहां पर तो यह प्रशन हो गये next class में अमीनों अमल के बारे में डीटेल में कि अवश्चक अनावश्चक दुरूवी अदुरूवी और आपके पास अमली है चारी है और फिर प्रोटीन्स आदी के बारे में फिर हम लोग पढ़ेंगे जो मिलते हैं नेक्स क्लास में अपना बहुत ध्यान रखना अच्छे से पढ़ना और दीरे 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 रिवीजन करते रहना ठीक है बाबाई